hello guys, कैसे हो आप सभी। गाइस, अगर आपने अपने डिवाइस को रूट कर रखा है, यानी कि अगर आपने अपने डिवाइस में मैजिस्क मैनेजर को इंस्टॉल कर रखा है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे Magisk Modules बताने वाला हूं जिनको आप अपनी डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हो। क्योंकि गाइस, हमारे साथ होता है क्या है कि हम हमारे डिवाइस में काफ़ी सारे Magisk Modules को यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद उनसे हमारा मन भर जाता है। जैसे कि Dolby Atmos, Viper for Android, D T S, हम इनको एक बार यूज़ करते हैं फिर यूज़ नहीं करते। कुछ ऐसे gaming Magisk Modules जिनको हम एक बार यूज़ करते हैं फिर वो हमारे डिवाइस की बैटरी ज़्यादा लेते हैं तो हम उनको यूज़ करना छोड़ देते हैं। तो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे Magisk Modules बताऊंगा जो आप अपने डेली लाइफ में यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा पसंद करोगे। तो गाइस, चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को। लेकिन गाइस, मैं आपको एक बात बता दूं कि जो मैं रिसर्च करता हूं Magisk Modules के ऊपर, उसमें काफ़ी टाइम और मेहनत लगती है। अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो गाइस, चलिए अब हम सबसे पहले हमारी आज की इस वीडियो के पहले मैजिस्क मॉड्यूल की बात करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज की इस वीडियो का जो हमारा पहला Magisk Module है वो सिंपली आपका जो टच है उसको इम्प्रूव करने का काम करता है। जैसे कि एग्जांपल दूं, इस टाइम मेरे पास Redmi का Note 11 device है जिसके अंदर मुझे 90 हर्टेज की डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। लेकिन कुछ कस्टम रोम्स ऐसी होती है जिसके अंदर 90 हर्टेज डिस्प्ले सपोर्ट नहीं करती, सिर्फ मुझे 60 हर्टेज की डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। और गाइस, कुछ कस्टम रोम वगैरह ऐसी होती है जिसके अंदर जो टच टाइम है वो थोड़ा डिले के साथ आता है, यानी कि जो टच सैंपल हमारा रेट है वो थोड़ा लैग वगैरह करता है, हमें हमारे डिवाइस में लैग देखने के लिए मिलता है। तो गाइस, अगर आपके डिवाइस में कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स है कि अगर आप कस्टम रोम को यूज़ कर रहे हो, आपका डिवाइस थोड़ा टच लेट से मान रहा है, या फिर आपका डिवाइस लैग कर रहा है, या फिर आपका डिवाइस 90 हर्टेज वाले डिस्प्ले के साथ है पर आपको ऐसा फील नहीं हो रहा कि मुझे मेरे डिवाइस में 90 हर्टेज मिल रहा है, तो गाइस आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है। गाइस, आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इस Magisk Module का डाउनलोड लिंक देखने के लिए मिल जाएगा जिसका नेम है टच रिस्पॉन्स ऑप्टिमाइज। तो गाइस, इसका सारा क्रेडिट इनके डेवलपर्स को जाता है। आपको क्या करना है, आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके इस Magisk Module को सक्सेसफुली डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको अपने डिवाइस के अंदर मैजिस्क को ओपन करना है। मैजिस्क को ओपन करने के बाद आपको मॉड्यूल के सेक्शन पे जाना है, इंस्टॉल फॉर्म स्टोरेज के ऑप्शन पे जाना है और जो Magisk Module मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है आपको सिंपली उस पर क्लिक करके उसको इंस्टॉल कर लेना है, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। और गाइस, मैं आपको बता दूं कि ये वाला Magisk Module कुछ ही सेकंड्स के अंदर आपके डिवाइस में इंस्टॉल हो जाएगा। तो जैसे ही आपके डिवाइस में ये वाला Magisk Module सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाए, आपको अपने डिवाइस को सिंपली रिबूट टू सिस्टम कर देना है। और गाइस, जैसे आपका डिवाइस रिबूट हो जाए, आप एक बार अपने डिवाइस को पाँच मिनट तक छोड़ देना, क्योंकि जब हम हमारे डिवाइस को रिबूट करते हैं तो पाँच मिनट तक हमारा डिवाइस काफ़ी ज़्यादा लैग करता है। तो पाँच मिनट के बाद अपने डिवाइस को आप यूज़ करना, आपको टच के अंदर काफ़ी कमाल की इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिलेगी। बाकी गाइस, अगर आपको इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिली हो तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना और इस वीडियो को लाइक कर देना। जैसे ही मेरा डिवाइस रिबूट हो जाता है, मैं आपको आज की हमारी इस वीडियो का दूसरा Magisk Module भी बताता हूं। लेकिन अगर आपको पहला अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना।
तो गाइस जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मेरा डिवाइस सक्सेसफुली रिबूट हो चुका है और सिंपली मुझे पाँच मिनट भी हो चुके हैं मेरे डिवाइस को रिबूट होने के बाद। अब आप एक बार स्क्रीन पे देखिए, मैं जितनी भी एप्लीकेशंस वगैरह ओपन कर रहा हूँ, मेरे डिवाइस के अंदर स्क्रीन को टच कर रहा हूँ, मुझे थोड़ी इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिल रही है। अगर गाइस आपको वीडियो के अंदर इंप्रूवमेंट का पता ना लग रहा हो तो आप सिंपली इस मैजिस्क मॉडल को यूज़ कीजिए और मुझे कॉमेंट करके बताइए कि आपको इंप्रूवमेंट देखने के लिए डिस्प्ले के अंदर मिल रही है या फिर नहीं। तो गाइस चलिए अब हम बात करते हैं कि आज की इस वीडियो का हमारा दूसरा वाला मैजिस्क मॉडल कौन सा है। तो गाइस आज की हमारी इस वीडियो का जो दूसरा मैजिस्क मॉडल है वो क्या करता है कि आपको हर एप्लीकेशन में स्क्रीनशॉट लेने की परमिशन दे देता है। जैसे कि आपको पता है कि अगर आप अपने रूटेड डिवाइस में या फिर किसी भी डिवाइस में बैंकिंग एप्लीकेशंस के अंदर स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश करोगे तो आप नहीं ले पाओगे। अगर आप नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो ऐसी कुछ एप्लीकेशंस को यूज़ करते हो जिनके अंदर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो आप स्क्रीनशॉट नहीं ले पाओगे। इसी के साथ साथ अगर आप क्रोम ब्राउजर या फिर किसी ब्राउजर को ओपन करते हो, जैसे कि मैं आपको ओपन करके ब्राउजर दिखा देता हूँ, ये देखिए मैंने ब्राउजर ओपन किया, इसके अंदर हमें एक नॉन क्रिप्टो मोड देखने को मिलता है, उसके अंदर भी हम स्क्रीनशॉट नहीं ले पाते। अगर आपको उसके अंदर भी स्क्रीनशॉट चाहिए तो आप हमारे दूसरे मैजिस्क मॉडल को यूज़ कर सकते हो। सिंपली आपको क्या करना है, आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है। गाइस आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस मैजिस्क मॉडल का डाउनलोड लिंक देखने के लिए मिल जाएगा, जिसका नेम है डिसेबल फ्लैग सिक्योर। गाइस वैसे तो इस मैजिस्क मॉडल को इंस्टॉल करने का प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा लंबा है, लेकिन हमारी जो डेवलपर्स है जिन्होंने इस मैजिस्क मॉडल को बनाया है, इन्होंने इसकी प्रोसेस को थोड़ा कम कर दिया है। मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसे कैसे इंस्टॉल करना है। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने जो मैजिस्क है उसको ओपन करना है, मॉड्यूल के ऑप्शन पे जाना है। मॉड्यूल के ऑप्शन के अंदर जाने के बाद आपको सिंपली इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज के ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर जाने के बाद जो आपका मैजिस्क मॉड्यूल है आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। कुछ ही सेकंड्स के अंदर आपके डिवाइस के अंदर ये वाला मैजिस्क मॉड्यूल सक्सेसफुली इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। अब गाइस आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख पाओगे, लेकिन आपको थोड़ा वेट करना होगा। जैसे कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, लगभग एक मिनट वेट करने के बाद मुझे यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है कि मुझे मेरे डिवाइस में जो सिक्योर फ्लैग है उसको डिसेबल करना है या फिर नहीं। यस करने के लिए तो वॉल्यूम अप दबाना है, नो के लिए वॉल्यूम डाउन। तो मैं सिंपली वॉल्यूम अप को दबाता हूँ जिससे यस हो जाएगा। अब गाइस जैसे आपके डिवाइस में यस हो जाए तो आपके डिवाइस में कुछ जो स्क्रिप्ट वगैरह होती है वो रन होगी, जिनको रन होने का टाइम दो से तीन मिनट का है। तो आपको क्या करना है, दो से तीन मिनट के लिए आपको अपने डिवाइस को एक जगह पे छोड़ देना है, इसके साथ ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी। दो से तीन मिनट के बाद आपके डिवाइस में जो ये मैजिस्क मॉड्यूल है ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। तो आपको सिंपली अपने डिवाइस को रिबूट टू सिस्टम कर देना है। तो गाइस जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होती है मैं आपको बताता हूँ कि आपको किस प्रकार क्या करना होगा।
गाइस जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, लगभग पाँच मिनट लग गए इस मैजिस्क मॉड्यूल को सक्सेसफुली इंस्टॉल होने में। जैसे ही आपके डिवाइस में ये वाला मैजिस्क मॉड्यूल इंस्टॉल हो जाए, आपको रिबूट पे क्लिक कर देना है। अब मैं आपको बता दूं कि ये वाला मैजिस्क मॉड्यूल कुछ ऐसा है कि मेरा डिवाइस रिबूट होने में पाँच से छः मिनट लगा देता है आराम से। तो गाइस आप थोड़ा पेशेंस के साथ में वेट करना, आपका डिवाइस थोड़ा रिबूट होने में टाइम लगा सकता है, इसलिए मैं आपको ये वार्निंग दे दूँ कि ये वाला मैजिस्क मॉड्यूल डिवाइस को रिबूट करने में थोड़ा टाइम लगाता है। तो गाइस जैसे ही मेरा डिवाइस रिबूट होता है, मैं आपको दिखाता हूं कि मेरा डिवाइस हर एप्लीकेशन के अंदर, जिस एप्लीकेशन में आप स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते उस एप्लीकेशन के अंदर स्क्रीनशॉट ले पाता है या फिर नहीं। तो चलिए हम थोड़ा डिवाइस रिबूट होने का वेट करते हैं। जैसे कि गाइस आप भी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मेरा डिवाइस सक्सेसफुली रिबूट हो चुका है। अब मैं आपको मेरा क्रोम ओपन करके इसके अंदर जो एनक्रिप्टो मोड है इसके अंदर स्क्रीनशॉट लेके दिखाता हूँ। ये देखिए मैं सक्सेसफुली स्क्रीनशॉट ले पा रहा हूँ। अगर आपको विश्वास नहीं होता तो देखिए ये मेरा Redmi Note 7 device है, इसके अंदर भी मैं इसी मोड को ओपन करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मैं स्क्रीनशॉट लेके कोशिश करता हूँ तो ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि ये वाली जो ऐप है ये स्क्रीनशॉट नहीं ले सकता, लेकिन मैंने आपको इस एप्लीकेशन के अंदर स्क्रीनशॉट लेके दिखा दिया। ये देखिए तो गाइस इस मैजिस्क मॉडल को यूज़ करने के बाद वो सारी एप्लीकेशंस के अंदर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो जो एप्लीकेशन आपको परमिशन नहीं देती स्क्रीनशॉट की। लेकिन गाइस मैं आपको बता दूं कि क्रोम के अंदर ये वाला मोड है ये अच्छे इंसानों के लिए नहीं है, भी इसको यूज़ करना थोड़ा कम कीजिएगा। बाकी समझदार मेरी बातों को समझ गए होंगे। अगर दूसरा मैजिस्क मॉडल अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर अच्छा नहीं लगा तो चलिए अब हम बात करते हैं हमारी आज की इस वीडियो का तीसरे मैजिस्क मॉडल के बारे में। तो गाइस आज की हमारी इस वीडियो का जो तीसरा मैजिस्क मॉडल है उसका नेम है थियोरिटी मैजिस्क मॉडल। गाइस इसका सारा क्रेडिट इनके डेवलपर्स को जाता है जिन्होंने इसको बनाया है। अब मैं आपको इस मैजिस्क मॉडल के बारे में कुछ बता देता हूँ। तो गाइस देखिए हमारे पास कुछ ऐसे मैजिस्क मॉडल होते हैं जो हमारे डिवाइस में अच्छी गेमिंग हमें करा देते हैं, लेकिन वो हमारे डिवाइस की ज़्यादा बैटरी लेते हैं। हमारे पास कुछ ऐसे मैजिस्क मॉडल होते हैं जो हमारे डिवाइस के अंदर हमें अच्छा बैटरी बैकअप देते हैं, लेकिन हमारे डिवाइस के अंदर वो लैग वगैरह करवाते हैं। तो गाइस अगर आपको कोई ऐसा मैजिस्क मॉडल चाहिए जो आपको एक अच्छी बैटरी बैकअप भी दे, एक अच्छी गेमिंग भी दे, और जिस मैजिस्क मॉडल की वजह से आप अपने डिवाइस में एक अच्छी खासी मल्टीटास्किंग भी कर सको, यानी कि एक आपको ऐसा मैजिस्क मॉडल चाहिए जिसके अंदर आपको रैम मैनेजमेंट भी अच्छी देखने के लिए मिले, तो गाइस आप इस वाले मैजिस्क मॉडल को यूज़ कर सकते हो। गाइस ये वाला मैजिस्क मॉडल अभी न्यू आया है, लेकिन इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा वर्क देखने के लिए मिलता है। आपको सिंपली क्या करना है, आपको मैजिस्क को ओपन करना है। मैजिस्क को ओपन करने के बाद मॉडल के सेक्शन पे जाना है, इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज के ऑप्शन पे जाना है। ये वाला जो मैजिस्क मॉडल है थ्योरिटी, इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। डाउनलोड करके सिंपली आपको इसे फ्लैश करना है। कुछ ही सेकंड के अंदर ये मैजिस्क मॉडल आपके डिवाइस में सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे ये इंस्टॉल हो जाए आपको सिंपली अपना डिवाइस के अंदर यहाँ पे जो रिबूट का ऑप्शन देखने मिलता है उस पर क्लिक करना है।
आपका डिवाइस सिंपली रिबूट हो जाएगा। और गाइस जैसे आपका डिवाइस रिबूट हो जाए, मैं आपको बता दूं कि आपको सबसे पहले तो पाँच मिनट तक वेट करना है, क्योंकि आपकी डिवाइस के अंदर ये वाला जो मैजिस्क मॉड्यूल है कुछ स्क्रिप्ट रन करेगा रिबूट होने के बाद डिवाइस के अंदर, तो आपको थोड़ा वेट करना है। फिर आप एक बार अपने डिवाइस को यूज़ करके देखना, आपको अपने डिवाइस के अंदर हंड्रेड परसेंट इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिलेगी, बैटरी के अंदर भी और परफॉर्मेंस के अंदर भी। तो गाइस अगर आपको ये वाला मैजिस्क मॉड्यूल अच्छा लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि अच्छा लगा या फिर नहीं। और गाइस आज की इस वीडियो में आपको बताने के लिए बस मेरे पास ये तीन ही मैजिस्क मॉड्यूल थे जो कि आपको डेली यूज़ करने चाहिए। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मुझे कमेंट करके बताना कि आपको तीनों मैजिस्क मॉड्यूल में से कौन सा मैजिस्क मॉड्यूल अच्छा लगा और कौन सा मैजिस्क मॉड्यूल आपने ट्राई किया। तो चलिए अब मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय। पर चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा।